Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ Boiled aloo aur tamatar ki sbji share करने जा रही हूँ। इस सब्ज़ी को हमने बिना प्याज और बिना लहसुन के बनाया है। बड़ी टेस्टी बनती है बिना प्याज और लहसुन की। कैसे बनाया है, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर कुछ आलू ले लिए हैं और ये मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं जिसको मैंने कट कर लिया है। और ये मैंने चार मिर्ची ली है, इसको भी मैंने बीच से काट लिया है। और मैं आलू को काटूँगी नहीं चाकू से, स्पून की मदद से मैश कर लूँगी। और मैश पूरा नहीं करना है, थोड़ा करना है, थोड़ा बिल्कुल समूचा रहेगा, यानी ज़्यादा ज़्यादा मैश नहीं करना है। ये मैंने यहाँ ऑयल गरम कर लिया है। ये देखिए, ऐसे आलू को मैश करना है, यानी ज़्यादा ना छोटा और ना ज़्यादा बड़ा। यहाँ ऑयल गरम हो गया है। अच्छे से ऑयल को गरम करना बहुत ज़रूरी है। अगर ऑयल थोड़ा कच्चा रह जाता है तो इसमें थोड़ी सी खुशबू आने लगती है। और यहाँ हमने जीरा, मिर्ची और हींग और थोड़ी सी सरसों के दाने लिए हैं। अब मैं इसमें गरम तेल में डाल दूँगी और थोड़ा सा तड़कने दूँगी। जब मिर्च थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी, थोड़ी सी रोस्ट हो जाएगी, तब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। पहले तो हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। सारे टमाटर डाल दिए हमने और टमाटर को थोड़ा सा चला लेंगे। चलाने के बाद हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच नमक डालेंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, जल्दी सॉफ्ट हो जाए। और इसको हम ढक कर थोड़ा पकाएंगे ताकि जल्दी से पक जाए और जल्दी से गल जाए। तो ये देखिए कितनी जल्दी ये गल गए हैं। अब थोड़ा सा हम इसको रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे। फिर हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे हमने यहाँ हल्दी ऐड किया है, मिर्ची मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें क्योंकि हमने यहाँ पर हरी मिर्च भी डाली है। और ये मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, धनिया पाउडर डाला है। धनिया पाउडर मैंने यहाँ एक से डेढ़ चम्मच डाला है। अब सभी चीज़ों को टमाटर के साथ भून लेंगे। ये हमने आमचूर पाउडर डाल दिया है। अब थोड़ा सा मसाले को अच्छे से भून लेंगे। मसाले मिल जाएं अच्छे से, टमाटर भून जाए अच्छे से। जब तेल थोड़ा अलग-अलग होने लगेगा तो टमाटर हमारा पक जाएगा, टमाटर भुन जाएगा।
tamatar भुन गए हैं, अब हम इसमें आलू मैश किए हुए ऐड करेंगे और इसको भी हम tamatar के साथ थोड़ा सा भून लेंगे, थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे ताकि आलू में थोड़ा क्रंचीपन आ जाए और सब्ज़ी थोड़ी टेस्टी लगे। तो यहाँ हमने आलू को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करने में लगभग हमें एक से दो मिनट लगे हैं। जब आलू नीचे से थोड़ा क्रंची हो जाता है तो थोड़ा टेस्ट और अच्छा आ जाता है। और यहाँ हमने एक से डेढ़ कप पानी ऐड किया है। यहाँ हम थोड़ी रसीली सब्ज़ी बनाएंगे, gravy वाली sbji बनाएंगे, तो थोड़ा सा हम पानी ज़्यादा ऐड करेंगे। तो यहाँ हमने एक से डेढ़ कप पानी लिया है और अब हम इसको लगभग 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे ताकि पानी अच्छा सा पक जाए और सब्ज़ी में अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो इसको हम ढककर पकाएंगे पाँच से दस से पंद्रह मिनट तक। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। चलिए सब्ज़ी का हाल देख लेते हैं। सब्ज़ी देखिए बहुत ही यमी और टेस्टी बनी है। अब हम इसको सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। पहले हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे। गरम मसाला हमने पहले भी ऐड किया था, तो बाद में आपकी चॉइस है, अगर ना डालना चाहें तो ना डालें। और थोड़ा सा खुशबूदार सब्ज़ी पसंद करते हैं तो सब्ज़ी में थोड़ा सा मसाला ऐड कर दें, गरम मसाला। और यहाँ हमने थोड़ी सी धनिया पत्ती भी डाल दी थी। और ये हमने सर्विंग बाउल में सर्व कर लिया है और थोड़ी सी कोरिएंडर लीफ भी डाल दी है। ये रेडी हो गई है Boiled aloo aur tamatar ki sbji। बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक जल्दी पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।